हलो फ्रेंड्स मैं पंकर युप्रादिया एग और फिर आपका आठके टीचर चैनल में स्वागत करता हूँ हर बार की तरह इस बार में आपके लिए एक टुटोरियल लाए हूँ जो की हमारे कास हिंदू विस्वी दाले के उपर होगा इसी सीरीज को आगे बाराती हुए मैं और भी कुछ लाने वाला हूँ तो आपसे उमीद रखता हूँ कि आप ये विजो जरू देखेंगे और अंग तक देखेंगे कोरोना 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 हर जगा कोरोना की मार है और इसी कोरोना को ध्यान में रखते हुए हमारे कासी हिंदु भी स्विद्याले के कुछ चिकित्सक जो की हर समय तयार बैठे हैं कंसर्टन्सी के लिए उन्हें किसी समय फोन किया जाए वो फ्री में अपनी सलाह देते हैं और किसी को भी कोई जरुवत हो तो वो आगे आते हैं उनका कदम हमेशा हमारी लिए आगे रहता है तो मैं उनका सर्ध धन्यवाद देता हूँ और उनको भी धन्यवाद देता हूँ जिन्होंने इतने सारे चिकित्सक को और हमें एक साथ मिलाया जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ बावा सेसनाथ जी की बाबा स्री सेसनाद जी जो की हमारे एक ग्रूप के एड्मिन है और उन्हेंने हम सब को मिलाने की कोशिस की है जितने भी हमारे कासी हिंदुवी से भी द्याले बनारे से हिंदु इन्वर्सिटी के पूर्व भुद्पूर्व चाहत रहे हैं है वो किसी भी एयर के हूं सब एक मंच पर आ गये हैं और सब ने एक साथ यह आवाज उठाई है कि कोरोना से लवना है कोरोना से फाइट करना है और बाबा सेेसनाज जी मैं आपका भी धन्यवाद देता हूं कि आपने हमारे लिए बहुत कुछ किया है अब हमारी बारी यह है तो मैं उन चिक्रसोकों को फिर से एक बार धन्यवाद देता हूँ जिन्होंने इस लगाई में हमारा साथ गिया है और देते आ रहे हैं। पिछले बार की तरह इस बार मैं फिर VHU यानि बनारस हिंद्य उन्वर्सिटी से एक स्केच बना कर लाया हूँ जो की पेन और वाटर कलर से होगा। लास्ट स्केच में आपने काफी अच्छा रिस्पॉंस दिया है इसके लिए धन्यवाद दोस्तों अगर आप मेरे इस चैनल में फर्स्ट टाइम आये हैं तो मैं आपसे रिक्विस्ट करूंगा आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिपिकेशन बेल को बहुत मुल्लेवान है तो चले फिर हम आप देखते हैं कि यह स्केच हमने कैसे तैयार किया है आज के इस टुटोरियल में हमने बेचू गेट का रेखाचितर तैयार किया है और हम यह देखेंगे कि हमने यह रेखाचितर कैसे तैयार किया है सबसे पहले हमने इसे pencil से outline कर दिया है इसके बाद हम इसे pen से sketch करेंगे pen से sketch करने के लिए हम brush throw company की brush throw technical pen use करते हैं जो की waterproof होता है ये 5 pen है जो अलग अलग तरह के आते हैं 0.1 से लेकर 0.5 तक तो हम इसे 0.3 से करने वाले हैं ताकि उसका जो ठिकने से ज्यादा मोटा भी ना हो और ज्यादा पतला भी ना हो तो इस तरह से हमने यह start किया आप देख सकते हैं यह pencil का जो हमने किया था उसके उपर मैं pen चला रहा हूं और कहीं-कहीं अगर आपको लगता है कि नहीं आपने pencil से कुछ इदर उदर कर दिया है राफ क्योंकि वह rough sketch होता है ऐसे final हम pen से करने वाले हैं तो हमें उसके अनुसार करनी होती है जो हमें live डिखता है उसके अनुसार हम pen से draw करते हैं यह रेखा चितर हमने ब्यचू का इसले लिया क्योंकि हम ब्यचू सीरिज के उपर काम करने वाले हैं इसके पहले हमने महामना पंडित मदन मोहन मालवियर जी का रेखा चितर लिया था अभी मैं ब्यचू गेट का ले रहा हूं तो आप देख सकते हैं कि इसे मैं काफी जड़ा स्पीड में ले जा रहा हूं जबकि यह मैंने जड़ा साथ धीरे-धीरे किया है काम वीडियो को स्पीड किया है ताकि वीडियो की जो लेंथ है वो जड़ा कम हो जाए आपको स्केच करना है पूरी जड़ा टाइम दे कर ताकि कुछ प्रपोर्शन में इधर उदर ना हो जाए अन प्रपोर्शनेट ना लगे तो पूरी ध्यान से करना है और यह पैंसिल से अगर पहले कर लेते हैं तो आपका यह जो मिस्टेक है या फिर जो एरर होने कराएगा वो नहीं होगा चुकि हमें इसे बाद में इसलिए हम इसे जल्दी जल्दी कर देते हैं उतना फिनिस लाइन देनी की ज़रुत नहीं है आपको क्योंकि आपको इसे कलर करनी है दोस्तों उमीद है कि आप मेरे इसके पहले वाले जो टुटोरियल है वो आप ज़रु देखे होंगे और आपने अब तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया होगा सब्सक्राइब के साथ साथ आप नोटिफिकेशन बेल को दवाना नहीं भूलेंगे क्योंकि नोटिफिकेशन बेल के प्रेस करते ही आपको मेरे हर आने वाले टुटोरियल से वो वीडियो की जानकारी समय पे मिलती रहेंगी यह सब्सक्रिप्शन बिल्कुल निशुल्क है फ्री है तो इसमें जारा सोचनी की जरुवत नहीं है आप बेहिचक सब्सक्राइब कर सकते हैं आउटलाइन के पूरा होते ही हम वाटर कलर के उपर काम करेंगे आप चाहे तो कोई और भी कलर यूज कर सकते हैं लेकि वाटर कलर का जो टेक्स्चर होता है वो कुछ अलग आता है और ट्रांस्परेंट कलर होता है कुछ बुसे से उसके उपर हम यहां काम कर रहे हैं प्रांस्परेंट झाल झाल मुझे बहुत गर्व होता है कि मैंने एक ऐसे इन्वर्सिटी से अपनी सिक्षा ग्रहन की जो की देश विदेश में काफी माइने रखता है शायद आपको मालुम हो या नहीं हो लेकिन ये एसिया का लाजेस्ट इन्वर्सिटी है और वर्ल्ड में लाजेस्ट इन्वर्सिटी में इसका नाम आता है जगे ब्यूब के ब्यूब का लूब वर्ल्सट इन्वर्सिटी इन्वर्स इन्वर्सिटी में लेकिन तो यह वाटर कलर कैमल का वाटर कलर आर्टिस्ट कलर है जो की टूब में होता है अब मैं वाटर कलर करने जा रहा हूँ सबसे पहले मैं ब्रस में पानी लेकर उपर की तरफ लगाता हूँ पेपर पे वाटर कलर का टेकनिक होता है कि आप पहले पानी इस्परेट कर दे उसके उपर वाटर कलर को इस्परेट कर दे तो स्काय के ओपर हमने काम किया भी उसके बाद जहां जहां डार्क और लाइट चाहिए वो हमने पूरा किया उसके बाद हम बाकी बेस पे पानी लगाते हैं और उसके ओपर काम स्टार्ट कर देते हैं जहां डार्क है वहां जड़ा सा डार्क हमने डाला है और जहां light होना चाहिए वहां हमने light डाला है अभी बुसिस के उपर हम green color के उपर काम करते हैं जितने भी trees है, greenery है वहाँ पे green पे हमने काम किया light और dark का side वाटर कलर की एक खासियत यह होती है कि जरा सा सूखने के बाद आप dark color डालते हो उसे सूखने के बाद आपको result जो मिलता है वो अलग मिलता है यह पूरी तरह से transparent color होता है आपको water color अगर सीखना होता है तो काफी practice की जरुवत होती है और यह काफी easily आप इस पर काम कर सकते हों अभी मैं dark की तरफ जा रहा हूं जहां जहां dark होगा वहां dark color मैं spread करूंगा यह हमारा second layer है और जो third layer होगा वो सबसे darkest layer होगा तो अभी जितने भी second layer के काम है आप पहले पूरा कर देते हो और उसके बाद जैसे ही आप देखते हो कि सारा color सुग गया तो आप third layer पर काम कर सकते हो यहां से हम start करते हैं third layer पर काम करना और इस तरह से आप देख सकते हो कि जहां भी जहां सेडोर है वहां पर हम third layer परगाम करते हैं या फिर जहां darkest जो layer है और यह पूरी structure दो color के होती है एक orange और light orange की आप अगर पूरे university में अगर घूमेंगे तो आपको इसी यही दो color के सारे buildings दिखेंगे वीडियो को मैंने जदा फ्रस्ट किया है ताकि यह वीडियो लंबा ना हो जाए क्या है भीव duż लंबा म Works आपको एफ म्बशर याब ना है याइ क्या लीव क्या अप्रभवल झाल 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 तरह से हमारा ये रेखा चितर अल्मोस्ट कंप्लिक्ट हो गया है और मैं जड़ा सा फिनिसिंग टच दे रहा हूँ जहां जहां सेडो चाहिए वो मैं देख रहा हूँ सूखने के बाद आपको मारूम चलता है कि आप और कहां काम करने की ज़रूत है दोस्तों उमिद है कि आपको ये टुटोरियल अच्छा लगा होगा और आपने अभी तक सब्सक्राइब भी कर दिया होगा आपके सब्सक्राइब करने से हमें एक सहयोग मिलता है और हमारा मोरल भी बुस्ट होता है इसके लिए मैं आपसे फिर से एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने नहीं किया है तो आप कर दें और नोटिपिकेशन बेल को दबाना ना भूले आपके नोटिपिकेशन बेल के दबाते ही मेरे हर आने वेले वीडियो और टुटोरियल की जानकारी आपको समय पे मिलती रहेगी वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए थैंक यू थैंक यू बेरी मुच